हे नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपको आपको फिर से इंडियन टेग गुरुकुल में दोस्तों आज आपके लिए मैं सैमसन गलेक्सी टैब ए 10.1 की कमपेशन वीडियो लेगा रहा हूँ लिनोवर टैब M10 FSD ट्रैल से तो दोस्तों वीडियो को आप पूरा देखते काफी बड़िया बात है आपको मैटल वोड़ी देखने को मिलती है जिससे आपकी टैबलेट काफी स्ट्रोंग हो जाती है और जो आपकी लिनोवर की टैब है इसमें आपको फुल प्लास्टिक वोड़ी देखने को मिलती है तो इसमें आपको प्लास्टिक वोड़ी देखन को मिलती है बट यहाँ पर आपको IPS टेक्नलोजी देखने को मिलती है और आपको Full HD Plus Resolution देखने को मिल जाता है साथ में तो दोस्तो डिस्पेले के मामले में भी almost same same से हैं अब बात करते हैं दोस्तो बैटरी को लेकर बैटरी आपको जो Samsung की टेबलेट में देखने को मिल जाती है तो वो दोस्तो आपको 6150 mAh की देखने को मिल जाती है अगर हम इसको compare करें लिनोवो की टेप से तो उसमें आपको 7000 MHz की बैटरी को देखने को मिल जाती है तो बैटरी के मामले में लिनोव की टैप बहतर है अब दोस्तों बात करें हम प्रोसेसर को लेकर तो जो आपकी Samsung की टैप में 9611 Exynos का प्रोसेसर देखने को मिल जाता है जो कि एक काफी आपको एक अच्छा प्रोसेसर मैं कहूंगा टैबलेट के इसाब से देखने को मिल जाता है उसमें आपको A76 की कोर्स भी देखने को मिल जाती है जो कि काफी पावफुल कोर्स हैं आपकी गेमिंग बगएरा उसमें जो नॉर्मल है काफी बड़ी थरीके से हैंडल कर लेगा अब इसको compare करें हम Lenovo की टैब से तो Lenovo की टैब में दोस्तो आपको Snapdragon का 450 प्रोसेसर देखने को मिल जाता है जो कि एक आपको basic प्रोसेसर देखने को मिल जाता है मिल जाता है तो अब दोस्तों बात करते हैं यहां पर एक प्रोब्लम आ जाती है जो कि यह RAM को लेकर RAM आपको Samsung की टैप में 2GB की RAM देखने को मिल जाती है जो कि आपको sufficient नहीं है multitasking के लिए मैं बताऊं क्योंकि उसमें आपको भी में उसका reason आगे भी बताऊंगा उसमें आपको Samsung टैब है उसमें इसमें आपको 2GB RAM देखने को मिलती है जबकि आपको Lenovo की टैब में 3GB RAM देखने को मिल जाती है तो इस current से अगर multitasking का experience देखा जाए तो आपकी Lenovo की टैब में बहतर होगा अब दूस्तों बढ़ते हैं कुछ और चीज़ों की तरफ storage आपको 32GB देखने को मिल जाती है Samsung की टैब में और same storage आपको देखने को मिल जाती है Lenovo की टैब में 32GB तो storage के मावले में भी दोनों सेम है और speaker की बात करें तो दोस्तों आपको dual speaker देखने को मिल जाते हैं दोनों ही टैब में और speaker Dolby Atmos के साथ आते हैं तो sound quality आपको अच्छी टैबलेट चाहिए movies बगाटा देखने के लिए तो Samsung की टैबलेट definitely वहतर है उसके speakers उसमें काफी बड़िया देखने को मिल जाते हैं compare करें हम इसको Lenovo की टैब से कुछ और चीजों के बारे में बता हूँ आपको इसमें 3.5 mm का jack दोनों ही टैबलेट में देखने को मिल जाता इन वोक्स आपको देखने को मिल जाते हैं साथ में आपको Lenovo में micro USB का support देखने को मिल जाता है तो यह हो गया दोस्ते एक तरह से full comparison और एक चीज़ और मैं आपको बताना चाहता हूँ जो आपकी Lenovo की टैब है उसमें आपको इस्टोक Android का support देखने को मिलता है pure Android है कोई आप इसकी कारण performance में आपको दिक्कात आ सकती है क्योंकि उसमें RAM भी आपको कम देखने को मिल जाती है अब दोस्तो मैं final आपको बताता हूँ कौन सी tablet इस किन लोगों के लिए वहतर रहेगी तो दोस्तों से tablet खरीनी चाहिए Samsung वाली किन लोगों के लिए तो एक मजबूर tablet जिनक आपको एक अच्छे sound quality चाहिए और आपको एक brand experience चाहिए कि मतलब एक Samsung brand आपको brand value से फरक पड़ता है तो आप Samsung की और जा सकते हैं अगर आपको इतना ज्यादा multitasking का काम नहीं है अगर आप situation नहीं करते normal whatsapp आपको YouTube बगएर यह सब देखना है तो आप Samsung की tablet खरी सकते हैं आप अगर आप इन सब को आपकी priority देते हैं तो आप Samsung की tablet की और जा सकते हैं और अगर आपको एक high quality की display चाहिए क्योंकि display जो IPS होती है वो TFT से बहतर होती है अगर आपको एक high quality की display चाहिए और आपको साथ में आपको multitasking experience एकदम बहतर चाहिए और साथ में आपको दोस्तों जो आ आपकी tablet का overall experience है हर चीज को लेकर एक balance आपको अगर tablet चाहिए और जिसको battery life काफी बड़िया चाहिए या फिर charging थोड़ी fast चाहिए तो आप इन सब point को consider करकर Lenovo की tab की और जा सकते हैं Lenovo Tab M10 FHD Real दोनों की price almost अब सेम हो गई है आपको 13,000 के आसपस दोनों tablets देखने को मिल जाती है बस आपको Wi-Fi और 4G वाले variant में थोड़ा देखना पड़ेगा उसमें 2000 रूपा नीचे होते रहते हैं बाकी link में description में provide करा दूँगा और अगर आपको Lenovo Tab M10 FHD Real का review देखना है तो आप मेरे चैनल पर जा सकते हैं मैं आपको iCards में link भी दे दूँगा वहां से आप जाकर चैक आउट कर सकते हैं बाकी में description में link provide करा दूँगा और अगर आपको कुछ problem है तो आप में comment box में बोल सकते हैं तो thank you so much इस वीडियो को देखने के लिए अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो इसको like कीजिएगा चैनल को subscribe कीजिएगा thank you so much इस वीडियो को देख करने के लिए